Good morning students, myself Yasmin from CMIS, Standard 4, Subject Hindi, Part 2, जब हवा चलती है, मैं नहीं ये पार्ट आप लोगों को पहले ही पढ़ा चुकी थी, आज मैं जब हवा चलती है के प्रश्णों तर कराएंगी प्रश्ण वान, किसान ने अखवार में इस्तिहार क्यूं दिया? उत्तर किसान के खेत में काम करने वालों की बड़ी जरुरत थी लेकिन ऐसा खतरनाक जगा, जहां आए दिन आंधी तुफान आते रहते हों, कोई काम करने को तयार नहीं होता था इसलिए किसान ने अखवार में इस्तिहार दिया प्रश्ट टू कोई भी मजदूर किसान के खेत पर काम क्यों नहीं करना चाहता था उत्तर कोई भी मजदूर किसान के खेत पर काम इसलिए नहीं करना चाहता था क्योंकि वहाँ आए दिन आंधी तुफान आते रहते थे प्रेश्ट ट्री किसान की आखें आश्चरी से खुली क्यों रह गई किसान की आखें आश्चरी से खुली इसलिए रह गई क्योंकि फसल की गाठें अच्छे से बंधी हुई थी और तिरपाल से धकी भी थी उसकी गाए बैल सुरच्छित बंधे हुए थे और मुर्गिया भी अपने दर्वों में थी बाड़े का दर्वाजा भी मजबूती से बंधा हुआ था सारी चीजे बिलकुल व्यवस्थित थी नुकसान होने की कोई संभावना नहीं बची थी प्रेश्ट फोर जब हवा चलती है तो मैं सोता हूँ का आशे क्या है जब हवा चलती है तो मैं सोता हूँ का आशे है कि हमारी जिन्दगी में भी कुछ ऐसे तुफान आने ते हैं प्रन्तू जरूरत इस बात की है कि हम पहले से तैयारी करके रखें ताकी मुसीबत आने पर भी हम भी चैन से सो सके प्रेश्ट फाइब इस कहानी से क्या सीक्षा मिलती है उत्तर इस कहानी से हमें ये सीक्षा मिलती है की हमें अपना काम समय पर करना चाहिए कथा गुरे समय से निपटने के लिए पहले से तैयार रहना चाहिए सही सग से रिक्त स्थान भड़िये डैस के उत्री छोर पर एक डैस रहता था करनाटक के उत्री छोर पर एक किसान रहता था जब हवा चलती है तब मैं क्या होगा सोता हूँ किसान अपने अनुभब से समझ गया की अब तुफान आने वाला है सारी चीजे बिलकुल वेवस्त थी सही उत्तर पर सही का निशान लगाईए एक किसान एक सामानिकद का पतला दुबला वैक्ती किसान के पास पहुँचा अधिर जवान ब्रिद मजदूर सुभा से डैस तक खेतों में मेहनत करता दोपहर शाम रात किसान के हाथ में डैस ठिकली और मजदूर के जोपरे की तरफ दौरा लकडी रसी क्लाइटिंग भासा बोर निम्लिखित सब्दों के समाना ठक सब्द लिखिए तबाही इस्तिहार मजदूर किसान गुस्सा मजबूत मुसीबत निश्चिन बहु बचन बचन बचनाईए जगा वैक्ती खेत मजदूर परिस्थिती तूफान तो स्टूडेंट्स आज का होमवक क्या है प्रश्ण उत्तर को अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखें और याद करें परिस्थिती